हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं jay shankar jha और आप देख रहे हैं career point Nawada by jay shankar jha। आप सभी का हमारे YouTube channel career point Nawada में स्वागत है। आज मैं आप सबों के लिए geography का वीडियो लेकर आया हूं। इससे पहले हिस्ट्री का जितने भी चैप्टर हैं उनमें से एक चैप्टर जो अंतिम है उसका ऑब्जेक्टिव छोड़कर सभी चैप्टर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव अपलोड किया गया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उन्हें देख लें, आपको लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और प्लेलिस्ट तो बना हुआ है ही। और एक एक सब्जेक्ट का वीडियो अपलोड होगा तो आप हमारे साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दें ताकि उन्हें भी मदद मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। इसमें हम चैप्टर वन का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव देखेंगे, फिर ऐसे ही करते लगातार आप लोगों के लिए मैं जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सबका इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आप लोगों को एग्जाम तक मैं आप लोगों तक पहुंचा दूंगा। तो आप लोग हमारे साथ बने रहे, बस आप लोगों का एग्जाम में बेहतर अंक आएगा। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा पुनः पूर्ति योग। समझ रहे हैं ना, जो संसाधन का प्रकार, संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, तो अगर प्राकृतिक संसाधन होते हैं और एक मानव निर्मित संसाधन होते हैं, नवीकरणीय होते हैं और नवीकरणीय होते हैं, ठीक है ना। तो डिटेल्स में मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा सब्जेक्टिव में। अब बस यह भी यहाँ देखिए पुनः पूर्ति योग, यानी कि इसका पूर्ति स्वतः होता है, इसके लिए कुछ करने की आवश्यकता नहीं होता है, इसलिए एक का हो जाएगा बी। दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका कथन है संसाधन होते नहीं बनते हैं? यह कथन है, ठीक है ना, संसाधन होते नहीं बनते हैं, यह कथन है जिमरमैन का। जिमरमैन ने कहा है कि संसाधन होते नहीं बल्कि उन्हें बनाया जाता है, ठीक है ना। दो का ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, कोयला किस प्रकार का संसाधन है? कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो अनवीकरणीय। हम सभी जानते हैं जो कोयला एक बार खत्म हो जाएगा तो फिर उसका पूर्ति नहीं हो पाएगा, इसलिए कोयला अनवीकरणीय संसाधन है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। चौथा जो प्रश्न है, निम्नलिखित प्राकृतिक संपदाओं में किसका भंडार सीमित है? भंडार सीमित है तो देखिए कोयला, हवा, मिट्टी और सौर शक्ति। तो आप ऑप्शन देखकर भी पता कर सकते हैं, हवा, मिट्टी और सौर शक्ति, इसका भंडार सीमित नहीं है, जबकि कोयला का भंडार क्या है, सीमित है। अगर असीमित होता तो ये भी प्राकृतिक हो जाता, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब पांचवें प्रश्न की तरफ। पांचवा है, डाकू की अर्थव्यवस्था का संबंध है, तो संसाधन के नियोजित दोहन से, संसाधन के नियोजित दोहन से डाकू की अर्थव्यवस्था, डाकू की अर्थव्यवस्था का संबंध है संसाधन की नियोजित दोहन से, ठीक। चलिए छठा प्रश्न है, समुद्री क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के कितनी किमी क्षेत्र तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? समुद्री क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के कितनी किमी क्षेत्र तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह दशमलव दो किमी, ठीक है। सातवां है, तट रेखा से कितनी किमी क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है? तो इसका हो जाएगा दो सौ एन एम। तट रेखा से कितने किमी क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो सौ एन एम, ठीक है। आठवां प्रश्न है, पंजाब किस प्रकार के संसाधन के मामले में गरीब है? गरीब का मतलब होता है कम है, ठीक है ना। तो इसका हो जाएगा खनिज। पंजाब किस प्रकार के संसाधन के मामले में गरीब है? तो खनिज इसका राइट आंसर होगा। नौवां प्रश्न है, मछलियों के अस्तित्व को खतरे में कौन डाल सकता है? तो दूषित जल।
वर्षा जल, सागर जल और बाँध, तो तीनों में से कोई जो है ऑप्शन से भी आप पता लगा सकते हैं जो मछली के लिए खतरा नहीं है, लेकिन दूषित जल से मछली स्वतः मर जाते हैं, ठीक है ना। दसवां प्रश्न है, ब्रुंटलैंड किस देश की प्रधानमंत्री रह चुकी है? तो इसका राइट आंसर होगा नॉर्वे, ठीक है। अब देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न, जैव और अजैव संसाधनों का वर्गीकरण का आधार क्या है? देखिए स्वामित्व, विकास, संपत्ति, उत्पत्ति, तो इस चारों आधार पर संसाधन का वर्गीकरण किया गया। डिटेल्स में आपको मैं सब्जेक्टिव में पढ़ा दूंगा, अभी मैं बता देता हूँ। स्वामित्व के आधार पर विभाजन है, विकास के आधार पर, समाप्यता के आधार पर, उत्पत्ति के, जैविक और अजैव यानी कि जैव अजैव उत्पत्ति के आधार पर संसाधन का वर्गीकरण है। ग्यारह का डी होगा। बारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो नगर जो है वो प्राकृतिक संसाधन है, वन, नदियां, खनिज ये सब प्राकृतिक संसाधन है, लेकिन नगर जो है ये मानव निर्मित है, ठीक है ना। तेरहवां प्रश्न, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन किस देश किस देश में आयोजित किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्राजील में आयोजित किया गया था। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन ब्राजील में आयोजित किया गया था, ठीक है। चौदहवां प्रश्न है, बांधों में जल किस संसाधन का, किस संसाधन वर्ग का उदाहरण है? बांधों में जल किस संसाधन वर्ग का उदाहरण है? तो इसका हो जाएगा संचित, चौदह का बी। पंद्रहवां प्रश्न, स्वामित्व के आधार पर संसाधन के कितने प्रकार हैं? तो स्वामित्व के आधार पर संसाधन के चार प्रकार है, ठीक है। सोलहवां प्रश्न, संसाधन नियोजन के कितने स्तर होते हैं? संसाधन नियोजन के तीन स्तर होते हैं, संसाधन नियोजन के तीन स्तर होते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, तृतीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो जोहान्सबर्ग में तृतीय पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, तृतीय पृथ्वी सम्मेलन जोहान्सबर्ग में हुआ था, ठीक है। अठारहवां प्रश्न है, इनमें से कौन अजैव संसाधन नहीं है? अजैव संसाधन नहीं है मतलब जैव संसाधन है, तो इसका राइट आंसर होगा वनस्पति, ठीक है ना। चलिए उन्नीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन विकास के स्तर के आधार पर संसाधन का वर्ग नहीं है? तो ज्ञात होगा, ठीक है। इनमें से कौन विकास के स्तर के आधार पर संसाधन का वर्ग नहीं, तो ज्ञात होगा, नहीं को हटाइए, तब क्वेश्चन बचता है इनमें से कौन विकास के स्तर के आधार पर संसाधन का वर्ग है? तो संभाव्य, संचित और व्यक्तिगत, ठीक है। अब बढ़ते हैं बीसवां प्रश्न की तरफ। बीसवां प्रश्न, संसार का सबसे कीमती संसाधन कौन है? तो खनिज, खनिज जो है संसार का सबसे कीमती संसाधन है। इक्कीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन निजी संसाधन में शामिल नहीं है? मकान, कार, मंदिर, साइकिल। तो मंदिर को छोड़कर देखिए सब एक कैटेगरी में आते हैं। निजी संसाधन, निजी का मतलब है जिसपे किसी खास व्यक्ति का अधिकार होता है, निजी संसाधन होता है। और क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है जो निजी संसाधन में शामिल नहीं है, निजी संसाधन में शामिल नहीं है, तो यानी कि सार्वजनिक संसाधन है, तो मंदिर सार्वजनिक संसाधन है, वहां पे कोई आ जा सकता है, ठीक है। बाईसवां प्रश्न है, the population bomb, the population bomb नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? उन्नीस सौ अड़सठ। इसका राइट आंसर होगा दी पॉपुलेशन बम नामक पुस्तक उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, ठीक है।
तेईसवां प्रश्न है, club of Rome, club of Rome ने किस वर्ष संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव रखा? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, ठीक है ना। चौबीसवां प्रश्न है, ब्रुंटलैंड कमीशन ने किस वर्ष सतत पोषणीय विकास संबंधी रिपोर्ट पेश की थी? तो इसका राइट आंसर उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में, ठीक है। पच्चीसवां प्रश्न, उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी के पृथ्वी सम्मेलन में लगभग कितने देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए थे? तो 170 देशों के राष्ट्राध्यक्ष जो थे उन्नीस सौ बिरानवे में जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वो शामिल हुए थे। आप लोग कमेंट में बताइएगा जो उन्नीस सौ बिरानवे का जो पृथ्वी सम्मेलन था वो कहाँ हुआ था, किस देश में, ठीक है। छब्बीसवां प्रश्न, नवीकरणीय संसाधन कौन है? तो कोयला नवीकरणीय संसाधन नहीं है, खनिज तेल नवीकरणीय संसाधन नहीं है, प्राकृतिक गैस और पवन ऊर्जा। तो पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा नवीकरणीय संसाधन कौन है? तो प्राकृतिक गैस और पवन ऊर्जा, ये दोनों जो है वो नवीकरणीय संसाधन है, पवन ऊर्जा और प्राकृतिक गैस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न, लौह अयस्क किस संसाधन वर्ग में शामिल है? तो अनवीकरणीय में, ठीक है। सत्ताईस का हो जाएगा सी। अट्ठाईसवां, उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी सम्मेलन किस शहर में हुआ था? तो ठीक है, इसका होगा रियो डी जेनेरो, ब्राजील में। उनतीसवां प्रश्न, किस कमीशन से सतत पोषणीय विकास की अवधारणा प्रस्तुत की? तो इसका राइट आंसर होगा ब्रुंटलैंड कमीशन, ठीक है ना। किस मशीन से सतत पोषणीय विकास की अवधारणा, तो ब्रुंटलैंड कमीशन होगा। अगला है तीसवां, ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार के संसाधन का उदाहरण है? ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार के संसाधन का उदाहरण है? तो नवीकरणीय हो जाएगा। ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार के संसाधन का उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नवीकरणीय। चलिए इकतीसवां प्रश्न, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे? यानी कि चिपको आंदोलन के अग्रगण्य कौन थे? इसका राइट आंसर सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है ना। इकतीस का सी हो जाएगा। चलिए बत्तीसवां प्रश्न, किस प्राकृतिक संसाधन का भंडार सीमित है? सीमित है तो इसका सही उत्तर होगा खनिज तेल, इसका जो है संसाधन का भंडार सीमित है, ठीक है। तैंतीसवां प्रश्न है, राजस्थान में किस संसाधन की कमी है? तो राजस्थान में हम सभी को पता है जल संसाधन का कमी है, ठीक है। चौंतीसवां प्रश्न, स्मॉल इज ब्यूटीफुल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सुमेश्वर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्मॉल इज ब्यूटीफुल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सुमेश्वर इसका सही उत्तर होगा। पैंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सामुदायिक संसाधन नहीं है? तो कृषि भूमि जो है वो सामुदायिक संसाधन नहीं है, ठीक है। छत्तीसवां प्रश्न है, हमारा साझा भविष्य क्या है? हमारा साझा भविष्य क्या है? तो एक पुस्तक, हमारा साझा भविष्य एक पुस्तक है, ठीक है। सैंतीसवां प्रश्न है, भारत का लद्दाख क्षेत्र किस संसाधन में धनी है? भारत का लद्दाख क्षेत्र किस संसाधन में धनी है? तो इसका सही उत्तर है सांस्कृतिक विरासत में भारत का लद्दाख क्षेत्र बहुत ही अधिक धनी है, ठीक है ना। अड़तीसवां प्रश्न है, सामुदायिक संसाधन कौन नहीं है? मंदिर, मस्जिद, सार्वजनिक पार्क, घर। देखिए तीनों का तीनों सार्वजनिक संसाधन है और सामुदायिक संसाधन है, लेकिन घर जो है वो सामुदायिक संसाधन नहीं है। तो आप ऑप्शन के हिसाब से भी सही आंसर को पिक कर सकते हैं, ठीक है। उनचालीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन एक मानवकृत संसाधन नहीं है? तो पेड़ पौधे जो है मानवकृत संसाधन नहीं है, स्वतः होते हैं, ठीक है।
चालीसवां प्रश्न है, सार्वजनिक पार्क एवं पिकनिक स्थल किस प्रकार के संसाधन वर्ग में शामिल है? तो सामुदायिक संसाधन वर्ग में शामिल है, ठीक है ना। सार्वजनिक पार्क एवं पिकनिक स्थल किस प्रकार के संसाधन वर्ग में शामिल है? तो सामुदायिक होगा। तो इस प्रकार से आज का जो पहला चैप्टर था geography का वो कंप्लीट हो गया। मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक आप इस वीडियो को देखिए, अगर हिस्ट्री का आप नहीं देखें तो हिस्ट्री का भी देख लीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सभी चैप्टर का वीडियो। और हिंदी का भी अपलोड किया गया है, तो आप आप लोगों के लिए बहुत सारा वीडियो अपलोड किया गया है, आप लोग देखिए एक एक करके। जहाँ भी कोई डाउट होता है तो आप हमसे संपर्क कीजिए, आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई दिक्कत हो तो आप हमसे कॉल करके भी संपर्क कर सकते हैं, लेकिन कंटिन्यू पढ़ाई कीजिए और बहुत ही अच्छा मार्क्स लाइए इस बार के एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू जुड़ने के लिए।